हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम बनाएंगे Neck design जो बहुत ही सुंदर है। मेरे पास कुछ इस तरीके से मैंने सूट के ऊपर से ही इसकी कटिंग करके अलग कर लिया है इसको। तो इसका रीज़न मैं आगे बताऊंगी कि मैंने इसको अलग क्यों किया है। तो अगर आप इस तरीके से अगर बना हुआ रेडीमेड भी Neck design लेकर आते हैं तो उसके लिए भी आपको बहुत ही आसानी से आप उसे लगा सकते हैं। तो मैंने कुछ इस तरीके से इसको पूरा कटिंग किया है। तो जहाँ से एक्स्ट्रा मैंने इसके ऊपर लगाया था, तो मैंने इसके ऊपर पेस्टिंग पेपर लगाया था, तो जिसे कि जो एक्स्ट्रा था मैं उसकी कटिंग कर लूँगी। अब अगर आप चाहे तो बुकरम का गला भी लगा सकते हैं। तो मुझे ये सबसे बेस्ट लगा क्योंकि इससे आप फोल्ड करने में भी आसानी होती है, क्योंकि कपड़ा इतना सॉफ्ट नहीं होता है इसे, तो इसके अच्छे से है वो फोल्ड हो जाता है साइडों से। तो कुछ इस तरीके से आप जो भी एक्स्ट्रा है इसको आप निकाल सकते हो। यहाँ से ऊपर से भी मैंने इसको पूरा इसे रिमूव कर दिया है। तो कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ से निकालने के बाद में अब हमें जो दूसरी साइड बचा हुआ है उसे भी कुछ इस तरीके से निकाल देंगे हम। और जहाँ से आपको पूरा जब इसे अच्छे से इसकी पूरी आपको बराबर कटिंग करनी है। तो आप चाहे तो इसे लेस से भी बना सकते हो, लेस वगैरह भी इसके साथ स्टिच कर सकते हो। तो आपको कुछ इस तरीके से इसकी पूरी कटिंग कर लेनी है अब। तो इसी तरीके से मैंने इसकी कटिंग है वो पूरी कर ली है। और कटिंग करने के बाद में अब हम इसे आगे की जो इसमें हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे, क्योंकि इसे इस तरीके से वह सीधी है वो इसकी सिलाई नहीं होती है, क्योंकि गोलाई में आ जाती है, इसकी शेप बनी हुई है। तो इसलिए हमें इसे थोड़ी इसकी कटिंग करेंगे। इस तरीके से मैं दोनों साइडों में कटिंग करूंगी इसकी। इसी तरीके से आपको दूसरी साइड भी इसकी कटिंग कर लेनी है। और जहाँ से इसकी कटिंग करने के बाद में अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो पहले मैंने इसको कच्चा टंका लगाया है कुछ इस तरीके से, जहाँ से ये टंका मैं निकाल दूंगी, क्योंकि मैंने इसको जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ताकि उसके ऊपर सिलाई बाद में करनी है तो उसके लिए आपको अच्छे से सिलाई हो जाए, कपड़ा एक्स्ट्रा ना निकले। तो इस तरीके से अगर आपके कट छोटे रह जाएं, कपड़ा सही ना हो, तो इसके लिए आप दोबारा से भी कटिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये कपड़ा नीचे की तरफ ही आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपको इसे पूरा साइडों में जो वर्क किया हुआ है इसके साथ ही इसे सिलाई कर लेनी है पहले। अगर सीधा आप गले के साथ स्टिच करने के बाद में लगाएंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस तरीके से आप इसे पहले इसकी पूरी सिलाई कंप्लीट कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं।
तो मैंने इसकी पूरी सिलाई इसी तरीके से ही कंप्लीट करूँगी। तो इस तरीके से आप जहाँ पे भी इसकी कटिंग उसी तरीके से कर सकते हो। तो इसी तरीके से गोलाई देते हुए आप इसकी पूरी कटिंग कंप्लीट कर सकते हो। और अब हमने जो सिलाई है पूरी कंप्लीट कर ली है। तो मैंने यहाँ से जो टंका है थोड़ा निकल गया था तो मैंने इसे दोबारा से पूरी सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब आप जितनी आपको इसकी गले की लेंथ रखनी है आप उतनी रख सकते हो। तो मेरे पास ये सात इंच है, आप कम या फिर ज़्यादा भी रख सकते हो। तो इस साइड में मेरे पास छः इंच आया है, इस साइड में भी आपको इस गले को कम भी कर सकते हो। तो साढ़े छः इंच इसका पूरा रेडी रह जाएगा गला। और सिलाई में आने के बाद में आपको छः इंच एक्स्ट्रा रह जाएगा। तो इस तरीके से इसे डबल फोल्ड करने के बाद में आप बीच में से इस तरीके से छोटे से कट लगा सकते हो। हम इसे तिरछा कट लगाएँगे और कुछ इस तरीके से इसका निशान बनकर आ जाएगा। और जहाँ से लगाने के बाद में सेम उसी तरीके से आप इसे कमीज के ऊपर भी लगा सकते हैं, जहाँ पे आपको गला बनाना है बीच में से बिल्कुल। इस तरीके से आपको दोनों को बराबर करने के बाद में कुछ इस तरीके से मैंने इसको निशान लगा दिया है। और निशान लगाने के बाद में अब हमें इसको इस तरीके से चाहे तो आप प्रेस की हेल्प से या हाथ की हेल्प से भी इस तरीके से आप प्रेस कर सकते हो बीच में से। और चाहे तो चौक की हेल्प से भी आप इसे इस तरीके से निशान लगा सकते हो, क्योंकि हमारा गला बनाना है वो बीच में ही बने, एक साइड में गला बनेगा तो उसके लिए आपको सही नहीं रहेगा कुर्ती आपकी। तो कुछ इस तरीके से आप इसको एक तिरछा कटिंग कर सकते हो जहाँ पे भी इसकी आप ये वाला निशान है आपका बराबर ही हो, नीचे वाला अगर थोड़ा छोटा होगा तो उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ऊपर हमें दिखाई देना चाहिए। इस तरीके से हम इसकी चारों ओर से सिलाई कर सकते हैं। आप इसे पूरा अगर बटन वगैरह लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हो, नीचे तक भी इसकी सिलाई कर सकते हो। और मैंने इसको इस कुछ इस तरीके से ही बनाया है। तो इस तरीके से सिलाई करने के बाद में अब हमें इसकी करेंगे कटिंग। तो कुछ इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर देंगे।
और जहाँ से हमने प्रॉपर इसकी कटिंग करनी है कुछ इस तरीके से। और कटिंग करने के बाद में इसमें भी हम एक छोटे से कट लगाएँगे ताकि हमें जब हम इसे पलटें तो हमारे कोई प्रॉब्लम ना हो इसे। तो इस तरीके से हमने इसके ऊपर भी एक छोटे से कट लगा लिए हैं। तो इस तरीके से हमें आपको इसे पलट लेना है। आपको एक बात का ध्यान रखें कि आपका कमीज को उल्टी साइड लेनी है और जो बुकरम का गला है वो हमने उसे भी उल्टी साइड ही रखना है अपनी तरफ जहाँ पे सिलाई लगाएँगे, क्योंकि पलटने के बाद में हमने इस सिलाई को बाहरली साइड ही रखा है। तो बाहरली साइड इसे फोल्ड कर दिया है और कुछ इस तरीके से फोल्ड करने के बाद में इसके ऊपर पूरी की सिलाई कर लेंगे। जहाँ से हमने निशान लगाया था उसके ऊपर ही रखेंगे इस तरीके से। तो कुछ इस तरीके से आप इसे जब इसके ऊपर सिलाई करेंगे तो आपको इतना पता नहीं लगेगा कि इसने आपने इसके ऊपर सिलाई की है या वर्क इस तरीके से ही करा हुआ आया था। मैंने इसको इसलिए कट, कटिंग की है क्योंकि इसके ऊपर जो फ्लावर थे पूरा सूट भरा हुआ था, इसलिए मुझे पसंद नहीं था। तो इसको मैंने नीचे घेर पे कटिंग करके इसके ऊपर लेस लगा ली है, जो कि जाली वाली लेस है। तो उसकी भी वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाल दी है, आप चाहे तो उसकी वीडियो आप देख सकते हैं, क्योंकि नीचे अलग डिज़ाइन बना दी, ऊपर मैंने प्लेन कपड़ा लगाया था उसके ऊपर, तो उसको प्लेन कपड़े को मैंने उस तरीके से गले के ऊपर रखकर उसके ऊपर डिज़ाइन बना लिया है। तो कुछ इस तरीके से हमने इसकी कटिंग करते हुए हमने गोलाई प्रॉपर नहीं आई थी, तो इसलिए हमने दोबारा से इसके कटिंग लगाए, कटिंग की है। तो इस तरीके से आप इसे आप चाहे तो दोबारा कट इसमें कट लगा सकते हैं, क्योंकि आपकी प्रॉपर गोलाई आनी चाहिए। तो कुछ इस तरीके से आप बहुत ही सुंदर पान के शेप का आप बना सकते हो इसे डिज़ाइन। तो पूरा बनने के बाद में देखना कि बहुत ही सुंदर बनकर तैयार हो जाएगा इसे। तो कुछ इसी तरीके से आप इसे पूरी सिलाई कर सकते हो इसकी। जहाँ से मैंने इसकी सिलाई कंप्लीट कर ली है, जहाँ से करने के बाद में अब हमें इसके ऊपर एक और सिलाई लगाएँगे, क्योंकि ये सिलाई हम बिल्कुल करनी पे लगाएँगे, क्योंकि अगर आप इसमें लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से। तो जब तक मैं इसकी सिलाई कर रही हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक शेयर एंड कमेंट करके हमें बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। सो इस तरीके से बनकर तैयार हुआ है आप इस पट्टी का डिज़ाइन, नेक का डिज़ाइन। तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बता।